Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi. मेरा नाम है अवनीश त्रिपाठी। तो UP board की परीक्षाओं से संबंधित जो महत्वपूर्ण सीरीज हम चला रहे हैं, जिसमें UP board के महत्वपूर्ण प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को हम देख रहे हैं हर Chapter में। अभी इतिहास का सीरीज हमारा जो चल रहा है, उस इतिहास में जो पहला Chapter है ईंटें मनके और अस्थियाँ, यानी जो सिंधु सभ्यता से पूरी रूप से जुड़ा हुआ Chapter है, वो महत्वपूर्ण एक Chapter है। तो 2020 के आसपास किस तरह के प्रमुख इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पूछे गए हैं परीक्षाओं में, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को आज हम डिस्कस करने वाले हैं जो पूछे गए हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, ठीक है। पर उससे पहले स्टूडेंट्स आपको पता है कि कक्षा 6 से 12वीं तक हर स्टेट बोर्ड और सीबीएसई बोर्ड को लेकर Magnet Brains Hindi पर आपको हिंदी माध्यम में सारी शिक्षा बिल्कुल निःशुल्क मिल रही है। यानी आप किसी भी स्टेट बोर्ड से पढ़ाई कर रहे हो या सीबीएसई बोर्ड से पढ़ाई कर रहे हो, सारे Chapter सारे सब्जेक्ट आपको क्या मिलने वाले हैं, बिल्कुल निःशुल्क Magnet Brains Hindi पर मिलने वाले हैं। आपको केवल Magnet Brains Hindi की इस टीम के साथ जुड़ जाना है, यानी कि आपको लाइक शेयर और सब्सक्राइब करते रहना है चैनल को, और एक एक चीज आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी। कोई पेड सब्सक्रिप्शन, किसी तरीके का प्रीमियम पैकेज, पैसे खर्च करने की एक रुपए की जरूरत नहीं है, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज का इंपॉर्टेंट सेशन। तो इतिहास का जो पहला Chapter है ये, इसके इंपॉर्टेंट PYQs देखते हैं जो UP board में क्वेश्चंस पूछे गए हैं कि सिंधु सभ्यता से रिलेटेड कौन कौन से क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं, ये देखते हैं थोड़ा। अब पहला प्रश्न है कि हड़प्पाई लिपि पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, ठीक है। तो स्क्रिप्ट की बात की गई है कि हड़प्पा में कौन सी स्क्रिप्ट लिखी जाती थी। तो ये स्क्रिप्ट को एक तो आप ये समझ लीजिए, इस लिपि को डेसिफर नहीं किया जा चुका है, यानी कि अब तक उसको पढ़ने की विधि अपना खोजी नहीं किया जा पाई है, और अभी भी ये एक तरह से कह सकते हैं कि अनुमानों के दायरे में ही ये लिपि सीमित है। लेकिन देखेंगे इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण चीजें कि प्राचीन मेसोपोटामिया के निवासियों की तरह ही या भांति हड़प्पा के लोगों ने भी लेखन का कला का आविष्कार किया था। तो यद्यपि हड़प्पाई लिपि का सबसे पुराना नमूना सन अठारह सौ तिरपन में मिला और सन 1923 तक पूरी लिपि प्रकाश में आई। अधिकांश अभिलेख मृण मुद्राओं, जो सील होती है ना, सील, खुदाई में सील पाई गई, जैसे मोहर जैसे गोल सी होती थी, उसमें इसमें अलग अलग चित्र बने होते थे, तो ये मृण मुद्राओं पर ये चीजें लिपियां पाई जाती हैं और एक में दो चार शब्द ही हैं। संभवतः इन मृण मुद्राओं का प्रयोग धनाढ्य लोग अपनी निजी संपत्ति को चिन्हित करने और पहचानने हेतु करते थे। इसमें 375 से 400 शब्द हैं। चित्र के रूप में लिखा हर अक्षर किसी ध्वनि, भाव या वस्तु का सूचक है। ये बहुत महत्वपूर्ण बात है। तो जो इस चित्र में जो लिपि या जो अक्षर या शब्द लिखे गए हैं, या किसी न किसी भाव, किसी न किसी शब्द, किसी न किसी चीज को बताए जाते हैं। तो ये लिपियां पूरी तरह प्रकाश में कब तक आई? 1923 तक आई थी और अठारह सौ तिरपन में इसका नमूना मिला था, ठीक है। तो ये एक महत्वपूर्ण बात है जिसको आपको ध्यान में रखना है। ये हड़प्पा सभ्यता की ये प्रमुख लिपियां हैं, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। चुंदड़ों में मनके बनाने के लिए किन पदार्थों का उपयोग किया जाता था? तो ये महत्वपूर्ण सवाल है कि क्या-क्या इस्तेमाल किया जाता था, या ये 2020 में ये प्रीवियस ईयर आपको पूछा गया है, या क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है कि हड़प्पा सभ्यता में मनके बनाने के लिए प्रयुक्त पदार्थों की सूची बनाइए, कोई भी एक प्रकार का मनका बनाने की प्रक्रिया का वर्णन कीजिए, क्या-क्या प्रक्रिया मनका बनाने में इस्तेमाल होती थी, कैसे आग में डाला जाता था, कैसे उसको तपा के निकाला जाता था, ठीक है ना, ये सारी चीजें। और इसमें एक प्रमुख जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज आती है सेलखड़ी, उस सेलखड़ी का कैसे इस्तेमाल किया जाता था, ये चीजें आपको बताने के लिए आ सकती हैं।
अब देखिए, मनके बनाने के लिए कॉर्नेलियन, जिस जो सुंदर लाल रंग का होता था, जैस्पर स्फटिक, स्फटिक बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्वार्ट्ज तथा सेलखड़ी जैसे पत्थर, इसके अलावा तांबा, कांसा, सोने जैसी धातुएं, यानी पत्थर और धातु मेटल, इनका भी इस्तेमाल, शंख, फयांस और पक्की मिट्टी का प्रयोग होता था। मनके बनाने की तकनीकों में प्रयुक्त पदार्थ के अनुसार भिन्नताएं थी, जैसे जैसे पदार्थ अलग अलग तरीके से वो कोई कम कोई ज्यादा इस्तेमाल किया जाता था। सेल खड़ी जो एक बहुत मुलायम पत्थर है, लेकिन उस पर आसानी से कार्य हो जाता था। बहुत मनके सेलखड़ी चूर्ण के लेप को सांचे में ढालकर तैयार किया जाता था। तो सेलखड़ी के पत्थर को चूरन बना के सांचे में ढाल के और वैसा सेप दे दिया जाता था। तो सेलखड़ी जो पत्थर है ना, इसका इस्तेमाल बहुत इंपॉर्टेंट होता था, आप ध्यान रखिएगा मनकों में, ठीक है, सेलखड़ी। आगे देखते हैं और क्या प्रक्रिया रहती थी। पुरातत्वविदों द्वारा किए गए प्रयोग ने यह दर्शाया है कि कॉर्नेलियन का लाल रंग पीले रंग के कच्चे माल उत्पादन के विभिन्न चरणों में मनकों को आग में पकाकर प्राप्त किया जाता था। पत्थर के पिंडों को पहले अपरिष्कृत आकारों में तोड़ा जाता था, पहले पत्थर के टुकड़े होते थे उसको तोड़ करके और फिर बारीक से सल्क निकालकर उन्हें अंतिम रूप दिया जाता था। घिसाई, पॉलिश और इनमें छेद करने के साथ यह प्रक्रिया पूरी होती थी। तो मनके बनाने की ये स्थिति थी, ये प्रक्रियाएं थी जो आपसे एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है, ठीक है। तो महत्वपूर्ण है, इसको भी बिल्कुल आप ध्यान रखेंगे और इसको लेकर दिमाग में चलेंगे, ठीक है। ये पूछा गया क्वेश्चन है। अब अति लघु में छोटे क्वेश्चन कैसे पूछे जा सकते हैं। धौलावीरा कहाँ है? ये आज गुजरात में आपको दिखाई देगा, ठीक है। उस ये सिंधु सभ्यता गुजरात के समय भी गुजरात तक फैली हुई थी। आपको पता है कि कश्मीर तक कुछ उसके पार्ट्स हैं, राजस्थान, उत्तर प्रदेश जिसमें अलमगीरपुर उत्तर प्रदेश का है ना, ये अलग अलग जो बनवाली, ये जो जो जगहें हैं ये भारत में प्रमुख रूप से लोथल, धौलावीरा, ये भारत के बहुत ही प्रमुख और बहुत ही कह सकते हैं कि विकसित सिंधु सभ्यता के शहर या नगर थे जो भारत में है। तो उसमें से धौलावीरा का जो है उत्खनन किसने शुरू किया? तो आर एस बिष्ट द्वारा धौलावीरा का क्या हुआ, उत्खनन प्रारंभ हुआ, ठीक है। आर एस बिष्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। सुरकोटडा एक शहर है, यह शहर और कहां क्या पाया गया बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट मैं कराऊंगा अभी। सैंधव सभ्यता की नगर योजना पर प्रकाश डालिए, टाउन प्लानिंग, ये बहुत इंपॉर्टेंट थी, ठीक है ना, और ये बहुत ही उत्कृष्ट थी। आप अगर सिंधु सभ्यता में क्वेश्चन अगर आपसे पूछे कि कुछ प्रमुख टाउन प्लानिंग या प्रमुख विशेषता की चर्चा करिए, तो आप उनके जो शहर नियोजन था, इस शहर नियोजन वाली बात को जिस चर्चा किए हुए बिना आगे नहीं बढ़ सकते। उनकी टाउन प्लानिंग बहुत इंपॉर्टेंट थी। क्या क्या प्रमुख चीजें अगर टाउन प्लानिंग की बात की जाए, अगर हम एक इस समरी देखें तो अगर इसमें जो जो इनका नगर नियोजन था इंपॉर्टेंट, ठीक है, नगर नियोजन ये बहुत ही एक तरह से कह सकते हैं यूनिक देखा जा रहा था इनका नगर नियोजन। नगर नियोजन इसमें क्या क्या चीजें प्रमुख दिखाई दे रही थी, तो एक नाली, ठीक है। जो नालियां होती थी वो जैसे अगर ये सड़कें हैं मान लीजिए, तो सड़कों के बिल्कुल पैरेलल नालियां होती थी और ये ढकी हुई होती थी, है ना, इनको ढका जाता था। जो घर होते थे, घर में एक छोटे छोटे स्नान की जगह पत्थर के बनाए जाते थे और वो सीधे नालियों से कनेक्टेड होते थे, तो नालियों की व्यवस्था बहुत अच्छी दिखाई पड़ रही थी, ठीक है। सड़कें, ठीक है, और सड़कें किस तरह के, ग्रिड के तरह दिखाई दे रही थी, ग्रिड यानी जो एक दूसरे से जुड़ी हूं और समकोण पे काटती थी। जैसे एक सड़क जा रही है, एक सीधी सड़क आके समकोण पर उसको काटेगी चौराहे जैसा, तो ये समकोण पर काटती हुई सड़कें भी दिखाई दे रही थी, है ना। नाली, सड़कें, ठीक है, आ, सफाई, ठीक है, ये सारी जो चीजें थी ये बहुत। इसके अलावा दुकानों, दुकानें, है ना, और सामूहिक भवन, सामूहिक भवन, ये सारी चीजें वहां नगरों में दिखाई दे रही थी, ठीक। इसके अलावा कुछ शहरों में, कुछ शहरों में नगरों का दो भाग में विभाजन, दो भाग में, ठीक है, विभाजन, एक ऊंचाई पर बनाई जाती थी, एक नीचे बनाई जाती थी, ठीक है। ऊंचाई पे उसको दुर्ग जैसा बनाया जाता था, है ना। तो इसमें आप यहां लिख सकते हैं, ठीक है, दुर्ग का निर्माण। और क्या क्या चीजें शहरों में पाई गई, तो जैसे स्नानागार, खासकर मोहनजोदड़ो में, ठीक है। इसके अलावा क्या पाया गया, अन्नागार, अन्न रखने की जगह, ठीक है। तो ये महत्वपूर्ण चीजें हैं जो वहां के नगर नियोजन में दिखाई देती हैं, जो बहुत उसको अलौकिक बनाती है। इसके अलावा यह भी देखा गया कि एक घर का दरवाजा दूसरे घर के सामने नहीं खुल रहा था, यानी एक सिस्टम तरीके से कॉलोनी बसाई गई थी। तो इन सबों को देखकर यह भी आशंका जताई गई कि उस समय कुछ नगरों को मैनेज करने वाली संस्थाएं, जैसे नगर निगम या नगर पालिका जैसी संस्थाएं आज आप देखते हैं, इस तरह की चीजें वहां भी उस समय भी रही होंगी। तो ये महत्वपूर्ण चीजें हैं जो आपको थोड़ा ध्यान में रखना है। यहां तो खैर छोटे में लिखना था। तो सैंधव सभ्यता का सर्वाधिक अनूठा पहलू शहरी अर्थात नगरों का विकास था। नगरों की स्थापना वैज्ञानिक और व्यवस्थित ढंग से की गई, बहुत साइंटिफिक और जिसको कहते हैं ना कि मैनेज तरीके से शहर बनाए गए थे। नगरों की संरचना और बनावट में असाधारण प्रकार की एकरूपता थी। अगर आपसे क्वेश्चन पूछता है कि कौन सा शहर ऐसा दिखाई देता है आज के डेट में, तो चंडीगढ़ एक ऐसा शहर है जो आपको बहुत हद तक कैसा दिखाई देगा, बहुत हद तक दिखाई देगा सैंधव सभ्यता के शहरों से मिलता जुलता, ठीक है। तो ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, इसको आप ध्यान रखेंगे। थोड़ा सा लघु उत्तरी में चलते हैं, जो पूछे गए प्रश्न है ये भी 2020 में। तो सिंधु सभ्यता के धार्मिक जीवन का उल्लेख कीजिए। अब ये महत्वपूर्ण है कि सिंधु सभ्यता में क्या धर्म का प्रसार था। आप देखिए वहां की लिपियों को तो पढ़ा जा नहीं सका है ना, कोई ऐसे ग्रंथ मिले हैं, मतलब ग्रंथों की कोई ऐसे पढ़ने का कोई सिस्टम है, लेकिन जो चीजें प्राप्त हुई उससे पता लगता है कि वहां पर योगी की पूजा, पशुपति की पूजा, देवी की पूजा, प्रकृति की पूजा बहुत हावी थी, है ना। सूर्य, चंद्रमा, इसके अलावा पेड़ों वृक्षों की पूजा, ये सब काफी देखा जा रहा था।
तो सिंधु सभ्यता निवासी मूर्ति मूर्ति पूजक थे, मातृदेवी उनकी आराध्य देवी थी, वे पशुपति शिव की पूजा करते थे। जो सील मिला उसमें पशुपति की मूर्ति मिली। वे विभिन्न प्राकृतिक शक्ति जैसे सूर्य, अग्नि, जल आदि की उपासना, तो प्रकृति इसमें इंपॉर्टेंट है, ठीक है। वृक्षों में पीपल की पूजा की जाती थी, पशु पक्षियों की पूजा का प्रचलन था। अनेक मोहरों पर कुबड़ वाले सांड की आकृति, सांड वहां बहुत पाए गए हैं, ऑक्स, है ना। सिंधुवादी इसे पवित्र मानते थे। इनके धार्मिक जीवन में पुरोहित और योगियों का विशेष महत्व था और विद्वानों का मत है कि पुनर्जन्म में विश्वास था। पुनर्जन्म में विश्वास इसलिए था कि जो जो लाशें पाई गई, जो सौ को दफनाने वाला सिस्टम था, उसमें यह देखा गया कि उसमें जरूरत की चीजें, जानवरों को भी साथ में दफनाया गया है, तो इस चीजें से लगता था कि पुनर्जन्म में इनका विश्वास रहता था, ठीक है। आगे इस तरह के क्वेश्चन पूछे भी गए हैं। अगला प्रश्न है कि हड़प्पा सभ्यता के जल निकास प्रणाली, यानी जो सैनिटेशन वाली प्रणाली है, इसका वर्णन कीजिए। जल निकासी प्रणाली नगर योजना की ओर संकेत करती है, क्या आप इससे सहमत हैं? देखते हैं। तो हड़प्पा सभ्यता के नगरों की जल निकास प्रणाली नगर योजना की ओर संकेत करती है। इसकी पुष्टि में निम्नलिखित तथ्य उल्लेखनीय है। हड़प्पा सभ्यता की जल निकास प्रणाली उत्कृष्ट कोटि की थी। सड़क के किनारे पर नालियां होती थी जो पक्की और ढकी होती थी। अभी मैंने कहा सड़क के किनारे नाली पक्की होगी और ढकी दी जाएगी। प्रत्येक गली में भी ढकी हुई नाली होती थी जो सड़क की नाली से मिलती थी। यानी पूरा जो सैनिटेशन का सिस्टम था, है ना, जैसे मान लीजिए एक मेन ये सड़क है, इसके अलावा छोटे छोटे और गलियां हैं और सड़कें हैं, तो इनके पास में भी छोटी छोटी नालियां हैं, इसके बगल में एक नाली ऑलरेडी चल रही है, सारी नालियां आके इसमें मिल जाएंगी और आगे निकल के पानी चला जाएगा। तो पूरा प्लानिंग के तहत ये चल रहा था, ठीक है। आ, इन नालियों के द्वारा गंदा पानी नगर के बाहर पहुंचाया जाता था, तो बहुत महत्वपूर्ण है, ये नाली इसमें आके मिल जाती थी और पानी नगर के बाहर चला जाता था, ठीक है। वेरी इंटरेस्टिंग। पक्की नालियों को बनवाने में पत्थरों, ईंटों, चूने का प्रयोग किया जाता था। इन नालियों में थोड़ी दूर पर शोषक कूप थे ताकि कूड़े से पानी का बहाव रुक ना सके। तो अलग अलग कूड़ा कर देना और, और सोखते जो होते हैं, जो पानी को सोख के किनारे करते हैं, देखो कितनी इंटरेस्टिंग चीजें थी। बड़े नाले दो फुट तक गहरे और छोटी नाली दो इंच से अठारह इंच तक गहरी पाई जाती थी। ऐसी सफाई व्यवस्था को देखकर बॉशम का विचार है कि अनेक सुनियोजित गली और नालियों का विद्यमान होना स्पष्ट करता है कि किसी नगरीय सरकार की अवश्य देखरेख रही होगी, है ना। जैसे मैं जिसको बता रहा था नगर पालिका या नगर निगम जो है, जो आज आप देखते हैं नगरीय सरकारें होती हैं, ऐसे ही वहां भी कोई नगरीय सरकार की व्यवस्था रही होगी जो इन चीजों को मेंटेन करती होगी। यह जल निकासी प्रणाली उस व्यवस्था की सार्थकता को संरक्षित करती है जिसमें सड़कों और गलियों को लगभग एक ग्रिड पद्धति से बनाया गया था। ग्रिड होता है ना, जो एक साथ आके जुड़े, फिर वहां से आगे बढ़ जाए, फिर अगला जुड़ जाए, तो ग्रिड सिस्टम जैसा बनाया गया था, ठीक है। और शहरी बनावट को देखने से यह पता चलता है कि पहले नियोजित ढंग से नलियों के नालियों के साथ साथ गलियों को बनाया गया था और उसके निकट आवासों का निर्माण किया गया था। तो ऐसा नहीं था कि उटपटांग कहीं लोग बस गए थे, पहले गली बनाई गई, साथ में नालियां बनाई गई, साथ में घर बनाए गए, यानी एक प्लानिंग और नियोजन के तहत सारा काम इसमें चल रहा था, ठीक है जी। चलिए आगे देखते हैं।
अगला प्रश्न है कि हड़प्पा पुरास्थलों के समाधान विधि का संक्षिप्त विवरण के समाधान विधि यानी सौ को दफनाने की जो विधि थी, तो समाधान विधि में एक ये देखा जा रहा था कि पुनर्जन्म वाली बातें या पारलौकिक जो विश्वास वाली बातें वो दिखाई दे रही थी कि साथ में जरूरत की चीजें दफनाना, ये सारी चीजें। समाधान व्यवस्था किसी भी सभ्यता के विषय में जानकारी का मुख्य साधन होती है। समाधान व्यवस्था से न केवल लौकिक अपितु पारलौकिक आस्था के विषय भी जो है वो सूचनाएं प्राप्त होती हैं। हड़प्पा की अधिकांश कब्रें उत्तर तथा दक्षिण दिशा में होती हैं। आज भी आप देखते होंगे कि दक्षिण में सौ को लटाया जाता है, ठीक है ना। इन कब्रों में सौ के साथ साथ जानवरों को दफनाया जाता था। अनेक कब्रों से आभूषण के साथ दैनिक प्रयोग की वस्तुएं मिली हैं। मैंने उनको लगता था कि मरने के बाद भी इनके काम आएंगी, इसलिए सारी चीजें दिखाई जाती हैं। कहीं कहीं कब्रों से दर्पण और सौंदर्य प्रसाधन की सामग्री प्राप्त हुई है। सार रूप में कहा जाए तो हड़प्पा निवासी समाधान व्यवस्था के साथ पर्याप्त पारलौकिक आस्था रखते थे, ठीक। यानी ट्रांसीडेंटल जो बिलीफ्स हैं, यानी जीवन के बाद, मृत्यु के बाद जो जीवन की धारणा है, मृत्यु के बाद जीवन में जो विश्वास वाली बात कही जाती है, इसमें पर्याप्त विश्वास जो है वो किसको था, सिंधु सभ्यता के लोगों को था। और ऐसा माना जाता था कि जीवन इसके बाद भी काम आएगा, मरने के बाद ये चीजें आपके लिए जरूरी हैं, इसलिए सौ के साथ इसको भी दफनाया जाता था, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। अगला थोड़ा आप बड़े क्वेश्चंस करते हैं कि मोहनजोदड़ो की कुछ विशेषताओं का वर्णन कीजिए, हड़प्पा सभ्यता की विशेषता बताइए, सिंधु घाटी सभ्यता के प्रमुख तत्व, इस तरह के कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछा चुका है आपका एग्जामिनेशन में, तो अलग अलग विशेषताओं की बात की जाएगी तो ये सारी चीजें आएंगी। तो अगर आप विशेषताओं की बात करेंगे तो दो तीन विशेषताएं आप यहां लिख सकते हैं। अगर आप अगर आप इसका समरी बनाना चाहें तो आप लिख सकते हैं, जैसे अगर मैं विशेषताओं की बात करूं, ठीक है, सिंधु सभ्यता की, तो क्या क्या लिख सकते हैं आप, ठीक है। एक तो आप इसमें लिख सकते हैं नगर नियोजन, सबसे प्रमुख व्यवस्था विशेषता, ठीक है। नगर जो थे वो नियोजित थे, है ना, यानी कि प्लान किए हुए थे, उटपटांग नहीं बने थे, नगर नियोजन, ठीक। दूसरा दूसरा आप क्या डाल सकते हैं इसमें कि प्रकृति पूजा, प्रकृति पूजा, ठीक है। तीसरा पशुपति देवी इत्यादि की पूजा, ठीक। चौथा पारलौकिक आस्था, पारलौकिक यानी इस इस लोक के अलावा जीवन के बाद पारलौकिक आस्था, ठीक। जीवन के बाद मृत्यु के बाद जीवन में विश्वास या पुनर्जन्म कह सकते हैं, मृत्यु के बाद जीवन में विश्वास, ठीक है, और क्या आप लिख सकते हैं? खैर वो तो नगर नियोजन में ही आ जाएगा कि नाली, सड़कें, इसके अलावा नगरों को दो भाग में विभाजित करना, ये सारी चीजें यहाँ की विशेषताएं थी। ठीक है, आपसी व्यापार, लोथल जैसे पोर्ट पाए गए हैं। ठीक, ये सारी चीजें प्रमुख विशेषताओं में आप सिंधु सभ्यता की देख सकते हैं। तो हड़प्पा सभ्यता में मोहनजोदड़ो सर्वाधिक प्रसिद्ध पुरा स्थल है। मोहनजोदड़ो इसका बहुत इंपॉर्टेंट शहर है, ठीक है ना, और यहाँ इस तरह की चीजें पाई गई हैं। सबसे पहले खोजा गया हड़प्पा था, लेकिन मोहनजोदड़ो बस्ती दो भागों में विभाजित है, एक भाग छोटा लेकिन ऊंचाई पर बनवाया गया। तो मोहनजोदड़ो में आप देखेंगे कि एक छोटा सा भाग है जो ऊंचाई पर है और उसको दुर्ग जैसा घेरा गया है, तो संभवतः वहां पर शासक वर्ग या इंपॉर्टेंट लोग रहते होंगे। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे भवन थे जिनके नीचे चबूतरे बनाए गए हैं ताकि उसको नीचे बेस प्रदान किया जा सके, और नीचे बड़ी बड़ी बस्तियां थी जहां लोग रहते थे। ठीक है, दूसरा भाग कहीं अधिक बड़ा लेकिन नीचे बनाया गया है। पुरातत्वविदों ने इन्हें क्रमशः दुर्ग और निचला शहर का नाम दिया है ना। दुर्ग को सिटाडेल भी कहा गया, अंग्रेजी में कहते थे, ठीक है, सिटाडेल, और नीचे एक निचला शहर कहा गया। दुर्ग की ऊंचाई का कारण यह है कि यहाँ की संरचनाएं कच्ची ईंटों के चबूतरे पर बनी थी। दुर्ग को दीवार से घेरा गया था, जिसका अर्थ है कि इसे निचले शहर से अलग रखा जाता था। ठीक है, तो ये एक प्रमुख बात है। इसमें दो चीजें रहेंगी आपको, मतलब शहर मोहनजोदड़ो में एक रहेगा दुर्ग जो ऊंच ऊंचा शहर, एक रहेगा निचला शहर। ठीक है, ये दो चीजें इसमें महत्वपूर्ण रहेंगी। चलिए आगे देखते हैं। निचले शहर को दीवार से घेरा गया था। इसके अतिरिक्त कई भवनों को ऊंचे चबूतरों पर बनाया गया था जो नींव का काम करते थे। मोहनजोदड़ो का निचला शहर आवासीय भवनों का उदाहरण प्रस्तुत करता है। तो आवासीय भवन जहां पर रेसिडेंशियल एरियाज वहां पे थे। इनमें से कई एक आंगन पर केंद्रित थे जिसके चारों ओर कमरे बने थे। तो ऐसा होता था कि जो भवन होते थे इसमें ऐसा आंगन बना होता था, इसके चारों तरफ ऐसे रूम बने होते थे, ऐसे भवन थे, है ना। और ये जो आंगन था ये मुख्य द्वार से दिखता नहीं था। मतलब अगर मान लीजिए पूरा घर है तो आप मुख्य द्वार से घुसेंगे, घुस के इधर आएंगे तब आपको आंगन दिखाई देगा, ऐसा दिखाई देता था। ठीक है, प्रत्येक घर में ईंटों का फर्श बना होता था। इसके अलावा हर घर में लगभग कुआं होता था और कुआं बाहरी इलाके में होता था ताकि बाहर के लोग भी घर में घुसे बिना उससे पानी ले सकें। ईंटों का फर्श बना होता था। इसमें एक स्नान घर होता था जिसकी नालियां दीवार के माध्यम से सड़क की नालियों में जुड़ी होती थी। देखिए कितना अच्छा सिस्टम बना हुआ था कि स्नान किया, वो नाली जाके गली वाले नाली मिल गई, गली वाली नाली जाके मेन रोड वाले नाली में मिल जाती थी। कुछ घरों में दूसरे तल और छत पर जाने हेतु सीढ़ियां बनाई गई हैं। कई आवासों में कुएं हैं जो अधिकांशतः ऐसे कक्ष में बनाए गए थे जिसमें बाहर से आया जा सकता था और जिनका प्रयोग संभवतः राहगीरों द्वारा किया जाता था। मतलब कोई अगर सामने से जा भी रहा है तो उस कुएं से पानी पी ले। विद्वानों ने अनुमान लगाया कि मोहनजोदड़ो में करीब 700 कुएं थे। तो 700 कुएं जो है मोहनजोदड़ो में पाए गए हैं उस शहर में।
मोहनजोदड़ो के अवशेषों से ज्ञात होता है कि सारे नगर में सड़कों का जाल सा बिछा हुआ था। महापथों और पथों के निर्धारित संयोजन के कारण शहर अनेक मुहल्लों में विभक्त था। एक महापथ यानी मेन रोड जिसको आप कहते हैं ना हाईवे, और एक छोटे छोटे पथ थे। सड़कें सीधी और एक दूसरे को समकोण पर काटती थी, ऐसी सीधी सड़कें और समकोण पर काटती रहती थी, ठीक है। हवा का रुख दक्षिण और पश्चिम से उत्तर की और पूर्व की ओर होने से सड़कों का विन्यास यथावत किया गया था, यानी हवा के हिसाब से। मुख्य राजमार्ग से जो उत्तर से दक्षिण की ओर है 33 फुट चौड़ा पाया गया, 33 फुट चौड़े सड़कें पाई गई हैं, सोच सकते हैं आप, ठीक है। मोहनजोदड़ो से उत्खनन एक विशाल स्नानागार मिला, ये बहुत महत्वपूर्ण बात है। मोहनजोदड़ो में दो इंपॉर्टेंट चीजें मिली, एक स्नानागार और एक अन्नागार जिसमें अन्न है, ठीक है। यह स्नानागार 180 फुट लंबे और 108 फुट चौड़े भवन के मध्य है। जलाशय 30 फुट लंबा, 23 फुट चौड़ा और 8 फुट गहरा है। इसके प्रत्येक ओर जल तक पहुंचने के लिए सीढ़ियां हैं। स्नान कुंड के पानी को बाहर निकलने के लिए समुचित व्यवस्था की गई है। मोहनजोदड़ो में 150 फुट लंबा तथा 75 फुट चौड़ा एक अन्नागार भी मिला, अभी मैंने आपको बताया। तो मोहनजोदड़ो के ये विशेषताएं हैं, बहुत इंपॉर्टेंट शहर है, इसको आप जरूर ध्यान रखेंगे। और परीक्षा की दृष्टि से हर शहर से क्या चीजें प्राप्त हुई हैं ये आपसे कभी भी पूछा जा सकता है, कंपटीशन के एग्जामिनेशन में भी पूछा जाता है। मोहनजोदड़ो में निर्मित भवन पकाई गई ईंटों के बने हैं, ये महत्वपूर्ण बात है। हड़प्पा सभ्यता के उत्खनन के दौरान कुछ सार्वजनिक भवनों के अवशेष मिले हैं। होता है ना जैसे कम्युनिटी बिल्डिंग्स, जहां सभी लोग आ जा सकते हैं, यानी जहां सब लोग इकट्ठा हो सकें, ठीक है, कम्युनिटी बिल्डिंग्स। इनमें सर्वाधिक महत्वपूर्ण मोहनजोदड़ो का विशाल भवन है जो 20 खंभों पर टिका हुआ है। यह संभवतः सभागार या मुख्य बाजार था। सड़कों के किनारे भोजनालय और दुकानें की कतारें भी भोजन मोहनजोदड़ो में मिली है। तो एक बहुत ही गुड, अच्छे से डेवलप्ड और प्लान्ड शहर मोहनजोदड़ो दिखाई पड़ता है। अगला प्रश्न है हड़प्पा सभ्यता के पतन के कारण। अभी कई सारे कारण और लॉजिक्स बताए गए हैं, अलग अलग लोगों ने अलग अलग लॉजिक बताया कि क्यों इसका पतन हुआ। किसी ने कहा बाढ़ आ गई, किसी ने कहा कि आर्यों का आक्रमण हो गया, किसी ने कहा जलवायु परिवर्तन को अडॉप्ट नहीं कर पाया। ये सारी बातें बताई जाती हैं। तो अनेक इतिहासकारों के अनुसार बाढ़ और भूकंप ने हड़प्पा सभ्यता के पतन में महत्वपूर्ण योगदान दिया। कई खुदाइयों से प्राप्त साक्ष्यों से पता चलता है कि इस क्षेत्र में बार बार जो है वो बाढ़ आती रही, इस क्षेत्र में बाढ़ बार बार आती रही। इसके अलावा यह कहा गया कि सिंधु नदी ने, जैसे बिहार की नदी कोशी है जो अपना रास्ता अक्सर बदल लेती है और वहां बहुत ज्यादा तबाही मचती है, ऐसे ही कहा गया कि सिंधु ने अपना मार्ग बदला <clears throat> और सारे शहर तबाह हो गए। हालांकि ये बहुत ज्यादा लॉजिकल दिखाई नहीं पड़ता है क्योंकि अलग अलग कई जगह ऐसे थे जहां पर सिंधु का कोई नाम नहीं था। अनेक इतिहासकारों के अनुसार सिंधु नदी का मार्ग बदलने से मोहनजोदड़ो जैसे महत्वपूर्ण, हाँ मोहनजोदड़ो जैसे शहर का हो गया हो सकता है क्योंकि वहां सिंधु नदी थी। बढ़ती शुष्कता और घग्गर नदी का सूख जाना, यह भी एक इंपॉर्टेंट लॉजिक बताया जाता है कि बहुत ज्यादा शुष्कता बढ़ रही थी और घग्गर नदी सूखने लगी, इसलिए भी जो है ये मोहन बड़े बड़े शहर सूखने लगे। बर्बर आक्रमण, कुछ लोग कहते हैं कि आर्यों ने ऐसा आक्रमण किया कि उस आक्रमण में सब कुछ तहस नहस हो गया और ये सभ्यता खत्म हो गई। फिर यह है कि पर्यावरण संबंधी असंतुलन हो गया, उनको लगा कि बहुत सारे पर्यावरण में असंतुलन आए, पर्यावरण खत्म होने लगा जिससे सर्वाइव करना मुश्किल हो गया।
फिर संक्रामक रोग जिसको कम्युनिकेबल डिजीज कहते हैं, तो प्लेग, इस तरह की बहुत बड़ी बीमारियां जो है आई और उस बीमारियों से वो बच नहीं सके और उनकी मृत्यु हो गई। जलवायु परिवर्तन ये माना जाता है कि जो जिस तरह की खेती वो करते थे, जिस तरह के माहौल में रहते थे, उस माहौल को एडाप्ट नहीं कर पा रहे थे क्योंकि बहुत ज्यादा ग्लोबल चेंजेस आ रहे थे, जलवायु में परिवर्तन आ रहा था, इसलिए भी क्या हुआ, ये सभ्यता धीरे धीरे खत्म होने लगी और ये इसका कारण बनी। ठीक है, तो ये कुछ महत्वपूर्ण सवाल जो आपके प्रश्न पूछे गए हैं UP BOARD की परीक्षाओं में, वो हमने डिस्कस किए। इसी फॉर्मेट में आपको तैयारी करनी है, इसी तरीके से तैयारी करके आगे बढ़ना है। और आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं कि किस क्वेश्चन में आपको समझने में कोई प्रॉब्लम आई या किस तरह के क्वेश्चन फ्रेम करने में आपको, या किस तरह के क्वेश्चंस को लेकर आप ज्यादा कंफ्यूज हैं, आप जरूर बताइए, क्योंकि हम आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी लाएंगे और बहुत सारी चीजें ले आएंगे UP BOARD के लिए स्पेशल। तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए कि सर ये चीजें में ज्यादा कंफ्यूजन हो रही है, ये परेशानी ज्यादा हो रही है, ताकि हम आपके और परेशानियों को लेकर और उसमें चेंजेस करके आपके लिए लेते आए। ठीक है, सब कुछ निःशुल्क मिल रहा है Magnet Brains hindi पर कक्षा छह से बारह तक के लिए। सारी पढ़ाई बिल्कुल निःशुल्क है, कहीं भटकने की जरूरत नहीं है। एक एक चीज आपके सिलेबस की कवर की जाएगी, परीक्षा से पहले हर चीज आपको दी जाएगी और काफी चीजें जो आपके सिलेबस में भी डिटेल्ड मैंने डिस्कशन करके भी वीडियोस डाले हुए हैं प्लेलिस्ट में, आप देख सकते हैं, एनसीईआरटी को फॉलो करते हुए वहां भी आप प्रीफर कर सकते हैं। अभी आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करते रहिए, आगे भी कई तरह के मोस्ट इंपॉर्टेंट और आपके लिए जरूरी सवाल आते रहेंगे, सेशंस आते रहेंगे। ठीक है, बस आप लाइक शेयर और सब्सक्राइब करते रहिए, इतना ही करिए बस, और देखिए सारी चीजें आपको मिलती रहेंगी और नए नए तरीके के कंसेप्ट वीडियोस लेकर हम आपके सामने आते रहेंगे। तो बहुत आराम से पढ़ाई करिए, खूब ध्यान रखिए। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले चैप्टर के साथ। Take care, good bye.